Hello friend, welcome to the channel Pharmacy Dictionary. आज का वीडियो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव होने वाला है दोनों तरह के स्टूडेंट्स के लिए, मेडिकल स्टूडेंट और नॉन मेडिकल स्टूडेंट या नॉन मेडिकल पब्लिक के लिए। आज हम बात करने वाले हैं कि एम्प्यूल और वायल्स में क्या डिफरेंस होता है। आपको ये वर्ड सुनने में थोड़ा अजीब लगा होगा कि ये एम्प्यूल क्या होता है, वायल क्या होता है, हमारे किस काम का है। सो कभी ना कभी आपने अपने बॉडी में इंजेक्शन तो लगवाया ही हुआ होगा। ये इंजेक्शन को लगाने के लिए जिस ड्रग को हम यूज करते हैं वो ड्रग किसी एक स्पेसिफिक कंटेनर, ग्लास कंटेनर कहना ज्यादा अच्छा होगा, उसमें तो पैक होता है, उसी के हिसाब से उसको एम्प्यूल और उसी के हिसाब से उसको वायल बोलते हैं। आप लोगों ने कई बार यूज किया होगा ऐसे कई सारे शीशियां और ऐसे कई सारे लंबे लंबे कांच के छोटे छोटे सब्सटेंस। मैं अभी आपको समझा दूंगा क्या मतलब है इन सबका। तो यही तो है एम्प्यूल और वायल। कौन एम्प्यूल है कौन वायल है वो भी समझा दूं। ये जो शीशी के जैसा आपको दिख रहा है ये है आपका वायल, और ये जो छोटे छोटे ब्लेड के जैसे दिख रहे हैं, गोलियां जैसे दिख रही हैं, ये है आपका ampules. तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है, ये बॉटल के डिफरेंस के हिसाब से बता रहा हूं, अंदर के कंटेंट तो अपने आप में ही अलग अलग होते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आपके इस वायल के डिफरेंस के बारे में। जब कभी भी हम इंजेक्शन लगवाते हैं तो ज्यादातर देखने को मिला है कि हम इनमें से कुछ चीजों को यूज करते हैं। देखिए, ये अलग अलग साइज के हो सकते हैं, अलग अलग क्वांटिटी का हो सकता है, कोई भी ड्रग हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अभी जो मेरे हाथ में है एग्जांपल के लिए ये पेरिनॉर्म का एक इंजेक्शन है। इसकी जो नेट क्वांटिटी है इस पर्टिकुलर आपके वायल के अंदर वो है 10 ml। तो अब ये देखिए, क्या किसी भी आदमी को एक ही बार में 10 ml लगाया जा सकता है? शायद इसके हिसाब से, इस ड्रग के हिसाब से तो नहीं, किसी और ड्रग हो तो बात अलग हो सकती है, लेकिन इस पर्टिकुलर ड्रग का पूरा का पूरा 10 ml जो कि इसके पूरे कंटेनर में है, जो पूरे वायल में, ये तो हम लगा नहीं पाएंगे। तो हम क्या करते हैं, आप देखिएगा डॉक्टर इसकी सील को निकालता है, सील लाल लग रहता है। वो सील को निकालने के बाद इसके पास आपको एक रबर का कप दिख रहा होगा, या इसको आप लोग कैप भी बोल सकते हो। ये रबर का कैप है। इसके पास एक खास प्रॉपर्टी होती है जिसे बोलते हैं सेल्फ सीलिंग प्रॉपर्टी, यानी कि जब कभी भी आप इसे पंचर करोगे, आपके इंजेक्शन को, नीडल को इंसर्ट करके वापस निकालोगे तो यहाँ पर छेद मेंटेन नहीं रहेगा, वो जो आपका छेद जनरेट हुआ है इस सीलिंग नीडल की वजह से वो अपने आप वापस से रीसील हो जाएगा। इसी को हम बोलते हैं सेल्फ सीलिंग प्रॉपर्टी। सो आते हैं एक्सप्लेनेशन पे। ये मान लीजिए मेरे हाथ में ये कोई इंजेक्शन रखा हुआ है, मुझे इसमें से कोई 1 ml लेना है। सो इसमें है कितना, इसमें 10 ml है, लेकिन मुझे चाहिए कितना, 1 ml। तो मैं अपने इस सिरिंज को इसके अंदर इंसर्ट करता हूं, इसमें से जो क्वांटिटी मुझे लेनी है वो क्वांटिटी मैं ले लेता हूं। आप यहां पर देख सकते हैं रैंडम क्वांटिटी मैंने यहां से ले ली। अब क्या होगा कि अब मुझे अगर 1 ml लेना है तो 1 ml मैंने ले लिया, किसी को 1 ml देना था मैंने 1 ml दे दिया, बाकी के बचे 9 ml का क्या करूं, क्या इसे मैं डिस्कार्ड कर दूं? तो नहीं, यहां पे ये चीजें नहीं करनी होती है। क्योंकि ये वायल है, क्योंकि इसमें सेल्फ सीलिंग प्रॉपर्टी है, सो आपने जितना लेना था, सपोज मैं यहाँ 0.5 लिया या मुझे 1 ml लेना है तो 1 ml मैंने ले लिया, जितनी भी क्वांटिटी आपको जरूरत है उतनी आपने लिया और उसके बाद इसको रख दिया। यहां पे आपका जो रबर था वापस से सेल्फ सीलिंग प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंगली सील हो गया।
अब इसे आप मल्टीपल लोगों को within few time limit use कर सकते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसे आप बार बार यूज कर सकते हैं। एक बार निकाला, जरूरत पड़ी तो दोबारा निकाला, जिसके हिसाब से जरूरत पड़ी, जितनी क्वांटिटी है इसके हिसाब से हम निकाल लेते हैं। ये एक मेन डिफरेंस हो गया। दूसरा, अगर आप डिफरेंस की और ध्यान देखेंगे तो देखिए इसका जो शेप है वो एक बॉटल के जैसा शेप है। इसमें रबर की सीलिंग लगी गई है, बाहर में एल्यूमिनियम की कवरिंग की गई है ताकि इसको सेल्फ फिलिंग बनाया जा सके, सॉरी टेम्पर प्रूफ बनाया जा सके, ताकि इसमें कोई छेड़छाड़ ना हो। जब तक ये सील इंटैक्ट है इसमें आप ओपन नहीं कर सकते रबर के ढक्कन को, कैप को। तो ये दूसरी प्रॉपर्टी हो गई। इसमें क्वांटिटी ज्यादा है, जैसे मैंने कहा आपको 10 ml है। अब चलिए एक बार हम बात कर लेते हैं आपके एम्प्यूल के बारे में, फिर दोनों में डिफरेंस और एक बार देख लेंगे। इसे मैं निकाल लेता हूं इसके कैप से। ये देखिए, ये साइज भी इसका भी अलग अलग हो सकता है। किसी वीडियो में आपको मैं इसका ओरिजिनल दिखा दूंगा कैसे कैसे होते हैं। इसकी जो क्वांटिटी है यहाँ पे 1 ml है। सो ये 1 ml का है, वो आपका 10 ml का है। सो अगर किसी को मुझे 1 ml देना होगा तो वह डेफिनेटली इसमें से प्रीफर किया जाएगा, लेकिन वो ड्रग अवेलेबल है कि नहीं उस पर भी ध्यान दिया जाना चाहिए। दूसरा, इसकी सीलिंग देखिए आप, ये आपकी हर्मेटिकली सील है, जबकि ये सीधा सीधा बॉटल के फॉर्म में। इसे हमने 10 ml से 1 ml निकाला, बाद में दोबारा 1 ml निकाला, ऐसे करते करते आप 10 टाइम इसको निकाल सकते हो। लेकिन इसको निकालने के लिए आपके पास कोई कवर या कोई रबड़ तो है नहीं। आपको इसको अगर अपने सीरीज में लेना होगा तो इसको पहले आपको ब्रेक करना पड़ेगा। तो इसको आप ब्रेक करेंगे सावधानीपूर्वक, इसके अंदर इसको इंसर्ट करेंगे, इससे से आप इसको निकालेंगे और इसी को आप देंगे। मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि इसका क्वांटिटी भले 1 ml है, मान लेता हूं थोड़ी देर के लिए कि इसकी क्वांटिटी 5 ml है, जस्ट फॉर सपोज एग्जांपल, लेकिन आपको देना है 1 ml। तो एक बार अगर आपने इसको तोड़ दिया, उसमें से 1 ml निकाल लिया, भले ही बात बचा हुआ है आपका 4 ml, तो भी आप इसको इमीडिएटली चाहो तो यूज कर सकते हो। विद इन फ्यू डेज अगर आप यूज करना चाहोगे, फ्यू आवर्स यूज करना चाहोगे, that is not possible and that is not recommendable as well. तो ये आपका सिंगल यूनिट के फॉर्म से यूज किया जा सकता है। एक बार ब्रेक हो गया तो जितना क्वांटिटी आपको यूज करना है इमीडिएटली आपको यूज करना पड़ेगा। दूसरी एक खास बात क्या है कि इसमें रबर का कोई सीलिंग ऐसा कोई केस है ही नहीं कि आपने इसको बार बार कवर करके बार बार यूज कर दिया। ये एक मेजर डिफरेंस है। अब हम दोनों को टैली कर लेते हैं। देखिए दोनों में क्या डिफरेंस है, इसकी क्वांटिटी एज कंपेयर टू आपके एम्प्यूल से थोड़ी सी ज्यादा होगी वायल के अंदर जो पाया जाता है। दूसरा, इस पे आप कई लोगों को कई बार मेडिसिन दे सकते हो, आप इसको रख भी सकते हो, एक दो दिन के लिए रख के बाद दे सकते हैं, जबकि इसमें ऐसा पॉसिबल नहीं है। एक बार आपने इसको ब्रेक किया तो आपको within few times few minutes आपको इसको यूज करने ही पड़ेंगे। अगला जो कंटेंट का डिफरेंस है वो ये है कि इसमें एल्यूमिनियम की एक सेल्फ सीलिंग प्रोटेक्शन की लेयर दी गई है, इस पे आपको ऐसा कभी भी नहीं मिलेगा। तीसरा डिफरेंस यह है पैकेजिंग के प्रोसीजर के अकॉर्डिंगली ये नॉर्मल फिलिंग प्रोसेस को फॉलो करता है, जबकि ये हर्मेटिकली सीलिंग प्रोसेस को फॉलो करते हैं। इसके लिए सोफिस्टिकेटेड इंस्ट्रूमेंट्स की जरूरत पड़ती है ताकि इसको आगे जाके अच्छे से सील किया जा सके। इसके लिए कोई खास स्पेसिफिक इंस्ट्रूमेंट की जरूरत नहीं पड़ेगी, केवल आपके जो वायल है उस पर इंसर्ट करने के लिए मशीन चाहिए, कवर अप करने के लिए और सील करने के लिए चाहिए, बाकी कोई डिफरेंस इसमें ज्यादा है नहीं इसके अकॉर्डिंग अगर आप बात करोगे तो। आज की वीडियो में हमने देखा मेजर मेजर और एकदम सिंपल सिंपल डिफरेंस कि आपके एम्प्यूल और वायल में क्या डिफरेंस होता है। उम्मीद करता हूं कि आपको चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video. नमस्कार, टेक केयर।